Hello everyone, you are very warm welcome to our channel B L story teller. और मैं आज आपके साथ Xianwang Fanfiction का स्पेशल पार्ट लेके आई हूँ किंग्स मिस्ट्रेस का। लास्ट टाइम आपने देखा था कि जो है वो लंजा और हमारा Wei Wuxian जो है कंप्लेन करता है गॉड से कि उन्हें उनके बच्चों के साथ रहने का टाइम नहीं मिला, तो भगवान जो है उन दोनों को एक दूसरे के साथ नीचे भेज देते हैं। तो हमारा जो लंजा होता है वो आ, वापस अपनी बॉडी में आ जाता है और जो बच्चे उसे देखकर रो रहे होते हैं, स्पेशली उसका बेटा जो है ए लैन युआन उसे देख के रो रहा होता है, वो सडनली देखता है कि लंजा की बॉडी में कुछ मूवमेंट्स हुई होती हैं और वो एकदम से देख के हैरान हो जाता है कि उसके बाबा ठीक हैं। और वहीं जो है लंजा जैसे ही होश में आता है तभी जो हमारा Wei Wuxian होता है वो भी मोशवांशु का भेस बदल के वहाँ पर पहुँच जाता है। लंजा देखता है कि उसके आसपास कहीं भी Wei Wuxian नहीं है, तभी एक डिसिपल वहाँ से भागता हुआ आता है और कहता है कि कोई मोशवंशी नाम का बंदा आया है और वो सेकंड मास्टर लैन से मिलना चाहता है। लंजा जो होता है वो डमफाउंडली सब चीज़ें सोच रहा होता है कि अचानक से मुझसे मिलने कौन आया है। वहाँ पर एक खुशी सी आ जाती है। लंजा के तीनों बच्चे उसे हक कर लेते हैं, स्पेशली उसकी बेटी जो कि बहुत डर गई थी लंजा को मरते हुए देखकर, क्योंकि उसकी बेटी उससे सबसे क्लोज थी। लैन और लैनशिन जो थे वो फिर भी रिजर्व थे, लेकिन उनकी जो बेटी थी लैनशियांग वो अपने फादर यानी कि उसके एक तरह से उसकी मदर का रोल करने वाले लंजा से बहुत अटैच हुआ करती थी। वो छोटी सी तीन साल की थी, लेकिन वो अपनी फादर का मदर से बहुत ज़्यादा अटैच थी। तब वहाँ पर लैन शिचैन उस मोशवांशु को अंदर आने की इजाज़त देते हैं और लंजा को कहते हैं कि लंजा तुम बहुत दिन से जो थे बेहोश पड़े थे, प्लीज़ तुम्हें आराम करना चाहिए। तब लंजा कहता है कि मैं उस आदमी से मिलना चाहता हूँ, कौन मेरा है जो वेट कर रहा है इतने टाइम से, तो प्लीज़ ब्रदर उसे बुला लीजिए। वो देखता है कि वो और कोई नहीं Wei Wuxian होता है जो वहाँ वो मोशवांशु का नाम लेके आया होता है। Wei Wuxian को वहाँ देखकर थोड़ा सा शौक लैन शिचन भी होता है, क्योंकि उसे पता था कि Wei Wuxian तो मर चुका है। तब लंजा जो है बच्चों को बाहर भेजता है और सबको बाहर भेजकर अपने भाई को सब बात बताता है कि कैसे मरने के बाद वो और we heavens में मिले और उनकी गलतफहमियां भी दूर हुई। तब उसे वी ने बताया था कि किसी ने उसे झूठा लेटर भेजा था लंजा के नाम का और कहा गया था कि लंजा जो है उससे उसका बच्चा मिसकैरेज हो गया है, जो कि Wei Wuxian का सेवन मंथ प्रेग्नेंट बच्चा था। लंजा के पेट में वो मिसकैरेज हो गया है और लंजा किसी और मर्द के साथ भी संबंध बनाना चाहता है। लंजा ये बात सुन के लैन शिचन को शौक लगता है कि लंजा जो है वो तो पिछले दस सालों से अपने हस्बैंड का इंतज़ार कर रहा था, लेकिन ये कैसे हो सकता है। तब Wei Wuxian कहता है कि मुझे ऐसी ही खबर आई थी कि लंजा जो है वो किसी और से शादी कर कर संबंध बनाना चाहता है, लेकिन वो मेरा मिस्ट्रेस हमेशा के लिए रहना चाहता है, इसलिए मैंने कभी भी लंजा से इन सालों में डिस्टर्ब नहीं किया क्योंकि मुझे लगता था कि लंजा किसी और के साथ बहुत खुश है। तब लंजा भी कहता है कि मैं भी वहाँ गया था और मुझे नहीं पता किसने मुझे वहाँ से धक्के मारकर निकलवाया और ये भी कहा कि आप मेरे और मेरे बच्चों को अपनाना नहीं चाहते और वो एक मिस्टेक है। तब ये सारी गलतफहमी होने के बाद LanZhan कहता है मैं इसका पता ज़रूर लगाऊंगा। और यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा क्योस सा इकट्ठा हो जाता है कि यीलिंग के लैंड सेक्ट में कि Wei Wuxian के मरने के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बनेगा। उसका उत्तराधिकारी बनने के लिए होड़ शुरू हो जाती है, लेकिन Wei Wuxian ने अपने जीते जी जो क्राउन प्रिंस था उसे वंचिंग के बेटे को बनाया हुआ था और जो वंचिंग होती है वो सत्ता को संभालती है, वो वहाँ की एम्परर एम्परर के बाद एम्प्रेस बन जाती है और रॉयल एम्प्रेस का जो है टैग ले लेती है। और उसका जो बेटा होता है, उसका फर्स्ट बेटा, उसे जो है गद्दी मिल जाती है और वो क्राउन प्रिंस बन जाता है। और जब तक क्राउन प्रिंस बड़ा नहीं होगा तब तक वो जगह और उस गद्दी को जो है हमारी वेंचिंग संभालेगी। वेंचिंग का जो बेटा होता है क्राउन प्रिंस वेनपिंग, उसे वो गद्दी मिल जाती है और उसका एक छोटा बेटा होता है वेनजिंग। वेनपिंग को वो गद्दी मिलते देख सारे खुश थे, लेकिन वेंचिंग बहुत दुखी थी Wei Wuxian को खोने के बाद। और वो मन ही मन सोचती है कि मैं जानती हूँ बैटल फील्ड के दौरान कहीं ना कहीं Wei Wuxian लंजा को पसंद करने लगा था, लेकिन वो कैसे उस लंजा को पसंद करता कर सकता था जिसके चाचा ने इतनी लाइफ, पूरी लाइफ कहीं ना कहीं उन लोगों को इतना दुख दिया, जिसके चाचा ने पूरी की पूरी येलिंग सिटी तबाह कर दी और उसके Wei Wuxian और उसके पेरेंट्स को मार डाला। उसके नेफ्यू से Wei Wuxian कैसे प्यार कर सकता था? इसलिए वो Wei Wuxian को झूठी खबर दिलवाती है सब कहकर। इन सारे कामों में सिर्फ वेंचिंग ही इन्वॉल्व थी, ना ही ये सारी बातें वेनिंग को पता होती, ना ही मेंगियाओ को। उन्हें सिर्फ इतना पता होता है कि लंजा ने Wei Wuxian को धोखा दिया। किसी को भी सच नहीं पता होता सिवाय वेंचिंग, जो कि अपने प्रिय दासी से मिलकर, जो उसकी when sect की एक दासी होती है वेनमी, उससे मिलकर ये सारा काम करवाती है और लंजा को कहीं ना कहीं झूठे लेटर के थ्रू जो है हमारे Wei Wuxian की नज़रों में गिरा देती है, क्योंकि उसे बहुत जलन होती थी ये देखकर कि बचपन से उसका प्यार Wei Wuxian जो सिर्फ उसकी बातें माना करता था, उसके साथ टाइम नि, निकाला करता था, उसके साथ हर जगह जाया करता था, आज लंजा उसके साथ हर जगह जाने लगा था और कल को लंजा उसके यिलिंग के we sect में आ जाता तो वो एक लैन को कभी भी उस जगह नहीं देखना चाहती थी जिसकी वजह से एक लैन ही था लैनचेरन जिसने उस पूरी यिलिंग की सिटी को तबाह किया था और वो उसी के नेफ्यू को कभी भी यिलिंग के अंदर घुसने नहीं देना चाहती थी, इसलिए उसने ये सब किया। उसकी लंजा से कोई हेट्रेड नहीं थी गद्दी को लेकर, उसकी सिर्फ हेट्रेड सिर्फ इतनी थी कि लंजा एक लैन था और एक लैन को यिलिंग में आने का कोई हक नहीं, क्योंकि एक लैन ने ही जो कि लैनचेरन था उसने एक टाइम पे यिलिंग को पूरा तबाह किया था और Wei Wuxian को अनाथ बनाया और इतना सारा स्ट्रगल और इतना ज़्यादा नफ़रत उसके अंदर भर दी थी। और और कहीं ना कहीं वंशिंग को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था ये सोच कर कि एक लैन Wei Wuxian के दिल पे कभी राज नहीं कर सकता, इसलिए वो एक छोटी सी हरकत करती है। उसे नहीं पता होता कि Wei Wuxian और लंजा का रिलेशन कैसा है, बस वो लंजा को देखना कभी भी यिलिंग के अंदर पसंद नहीं करती, क्योंकि एक टाइम में लंजा की वजह से WeiYing को फिफ्टी लैशेस पड़े थे जो कि वेंचिंग को बिल्कुल पसंद नहीं था। वेंचिंग कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव और पॉजेसिव थी Wei Wuxian को लेकर। उसे ये डर नहीं था कि लंजा जो है उसे WeiYing को उससे छीन लेगा, सिर्फ उसे एक चीज़ का डर होता था कि एक लैन को वो रिस्पेक्ट कभी नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि लैंस ने ही आखिर Wei Wuxian के घर उसके पूरे कुनबे को तबाह किया था, उसके पेरेंट्स को तबाह किया था, उसे अनाथ बना दिया था। तो वेंचिंग को बस उस चीज़ का ही गुस्सा था गाइस, इसलिए उसने ये सारी चीज़ें की होती हैं। यही हमारी स्टोरी जो है मूव होती है। वंचिंग वहाँ पे बहुत अच्छे से जो है उस पूरी जगह को चलाती है और बहुत अच्छे से Empire को खड़ा करती है। वो पहले भी बहुत समझदार थी, वो सारी चीज़ों को साथ लेके चलना जानती थी, सिवाय लेंस उसे कभी भी पसंद नहीं थे और वो मुड़कर भी लेंस सेक्ट पे कभी देखती नहीं, क्योंकि उसे पता होता है कि लंजा और विंग अब अलग हो चुके और विंग ख़त्म हो चुका। यहाँ सेक्ट में जो है विंग और लंजा, विंग मोनशी अंशु नाम से रहता है और लंजा से लंजा के साथ रहता है। लंजा और विंग जो है वो शादी कर लेते हैं। लंजा अपने बच्चों को शादी होने से पहले कुछ भी नहीं बताता, वो बस ये कहता है कि वो एक इंसान से शादी करना चाहता है, क्योंकि उसके बच्चे जानते थे कि उनके जो फादर हैं वो एम्परर WeiYing हैं। तो वो अपने बच्चों को भी कुछ नहीं बताना चाहता था, क्योंकि अगर उसके बच्चों को सच पता चल जाता है कि यही मोशुआनशु उनके फादर हैं और कहीं गलती से कोई बात लीक हो जाती तो उसके बच्चे और WeiYing और उसकी जान पे खतरा होता। तो वो अपने बच्चों को कहता है कि उसे एक पार्टनर की नीड है। अब WeiYing चले गए हैं तो उसके बाद वो एक पार्टनर से शादी करना चाहते हैं ताकि वो अपनी हैप्पी मैरिड लाइफ बिता सकें। वो WeiYing को इंट्रोड्यूस कराता है हमारे लैनिवान से। लैनिवान भी अच्छे से ग्रीट करता है और बोलता है कि आज से ये तुम्हारे बाबा हैं। वो एशिंग और अशियांग, लैंशिंग और लैंशियान से भी अपने बच्चों को ग्रीट कराता है। छोटी सी लैंशिंग तो आकर WeiWuxian की गोद में बैठ जाती है और कहती है क्या आप मेरे बाबा हैं? WeiWuxian भी हंस के कहता है हाँ। वो कहता है तुम्हें पता है तुम मेरी मदर की तरह दिखती हो, कांगसे सरन की तरह। मेरी मदर बहुत खूबसूरत हुआ करती थी। दोनों बच्चों को अपने दादा दादी का नाम नहीं पता होता तो वो लोग सोचते हैं कि शायद मोशो अंशु की माँ का नाम कांगसे सरन है। वो बहुत क्यूटली अपनी लैब पे अपनी बेटी को बैठाता है और कहता है लंजा, ये दोनों लड़के तो बिल्कुल तुम्हारी तरह हैं, शांत, बिल्कुल लैन, लेकिन ये ये तो क्यूट है, ये तो बिल्कुल मेरी तरह है, शरारती। वो दोनों कितने अच्छे लैंड डिसिपल्स की तरह बिल्कुल ओबिडेंट हैं, पर ये ये तो बहुत क्यूट है, इतनी शरारती जैसे मैं हूँ। तब क्यूटली पूछती है बाबा मम, मम्मा ना, यानी कि एडाई ना मुझे कुछ भी मीठा खाने नहीं देती। वो कहती हैं दांतों में कीड़ा लग जाएगा। क्या सच में कीड़ा लग जाता है? तब WeiWuxian कहता है किसने कहा, और कीड़े की इतनी ज़रूरत जो मेरे बच्चे के दांत में लगे, मैं कीड़े को जान से मार दूंगा। लेकिन हाँ, मीठा लिमिट में खाते हैं, लेकिन तुम जितना चाहे वो खा सकती हो, पर लिमिट में, थोड़ा आज, थोड़ा कल, थोड़ा परसों, ऐसे करके। तो वो कहती हैं आप क्या मुझे कैंडी दिलाओगे? एडाई ना मुझे कभी भी कैंडी नहीं दिलाते, ना तो एडाई कैंडी खाते ना ही मुझे दिलाते। और तो और ए मुझे ना ये लैन वाला फीका सूप नहीं पसंद, मुझे ना वो जो काई टाउन में टेस्टी सा सूप मिलता है ना वो पसंद है। तो WeiWuxian ने सुन के हंसने लगता है और कहता है लंजा प्लीज़ अगर तुम ये बोरिंग सा खाना खाना पसंद करते हो तो खाओ, तुम्हारे ये दोनों बच्चे, मेरे तीनों बच्चे जो खाना चाहेंगे वो खा सकते हैं। ये दोनों लड़के तो तुम पे गए हैं बिल्कुल सीधे साधे, लेकिन मेरी बेटी जितना स्पॉइल होना चाहेगी मैं उसे उतना स्पॉइल करूँगा। और कहता है WeiWuxian कि लंजा मैंने पिछली बार तुमसे शादी नहीं की थी, लेकिन इस बार मैं पूरे रिचुअल के साथ तुमसे जीवजुन के सामने शादी करना चाहूँगा, हमारे बच्चों के सामने। वो दोनों रेड कलर के रोप्स तैयार करवाते हैं और इस वीकेंड पे वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो दोनों एक छोटी सी उन सेरेमनी रखेंगे उन छयों के बीच, जिसमें लैन शुचैन, उनके तीन बच्चे और वो दोनों होंगे।
वो ऐसे ही सेरेमनी के लिए तैयार होते हैं और एंचेस्टर हॉल्स में हॉल में जाते हैं। वो उस हॉल में जाकर अर्थ की तरफ, बड़ों की तरफ और एक दूसरे की तरफ जो है वो करते हैं और अपने वाउस लेते हैं। और वो दोनों एक एक टी का ग्लास एक्सचेंज करते हैं। Empire के हाथ में भी इस बार टी थी क्योंकि वो लंजा को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहता था। और ये सब होने के बाद वो सबके सामने परफेक्टली लंजा को किस कर देता है। लंजा कहता है वी, वो कहता है श्श, मेरा नाम मत लो, मैं मोशवांशु हूँ। फिर दोबारा से वो लंजा की नोज़ पे क्यूटली किस कर देता है। फिर से लंजा कहता है वींग, लेकिन <laughs> वो कहता है लंजा किसका नाम ले रहे हो, कौन है ये वींग, मैं हूँ मोशवांशु। ये सुनते ही <laughs> सारे के सारे बच्चे हंसने लगते हैं। लेकिन सारे बच्चों को लगता था कि लंजा जो है उसके दिमाग पे चोट आने के बाद वो मोशवांशु को वींग ही बुलाने लगा है। उन्हें रियलिटी नहीं पता थी। बहुत बार ऐसा होता था कि वींग जो है लंजा को बहुत तंग किया करता था, लेकिन आज जो थी उनकी सुहाग रात थी ऑफिशियल। तो वींग जो है लंजा को कहता है कि लंजा प्लीज़ ये तीन बच्चे बहुत हैं, मैं नहीं चाहता कि आज जो भी हमारे बीच हो उसके बाद तुम फिर से प्रेग्नेंट हो जाओ, तो क्या तुम लंजा कॉन्ट्रासेप्टिव पिल ले सकते हो? तो लंजा जो है वो नोट कर देता है क्योंकि उसका शरीर भी कहीं ना कहीं विंग की वजह से बहुत सिक होता जा रहा था। जब वो इन दस साल उसका इंतज़ार करता था और डिप्रेशन में चला गया था, तो लंजा जो है कॉन्ट्रासेप्टिव पिल की डिमांड करता है लेंसेक्ट से। इम्पीरियर जो है उसे कॉन्ट्रासेप्टिव देते हैं कि वो जल्दी से अब कोई बच्चा कंसीव ना कर पाए। उनकी फर्स्ट नाइट होती है। लंजा जो है इस बार थोड़ा शर्मा रहा होता है, घबरा रहा होता है और विंग उनके रूम में आता है। इस बार बच्चे जो थे वो हांशी में लंशिचन के पास रुके थे। विंग जो है वो वांगची एक ओमेगा होता है, लेकिन इस बार वो बिल्कुल ऐसे शर्मा रहा था जैसे नई नवेली दुल्हन ही होती है, जैसे उनके बीच कभी कुछ हुआ ही ना हो। उन्होंने ना जाने कितनी रातें एक दूसरे के साथ बिताई हुई थी। वो लंजा के पास आता है और कहता है लंजा शर्माना बंद करो। लंजा फिर भी शर्मा रहा होता है। वो कहता है लंजा आज मैं तुम्हें कम्प्लीटली फ़ील करना चाहता हूँ। सॉरी, लास्ट टाइम जब मेरे ये दोनों बच्चे हुए और मैं सात साल बाद तुमसे मिला, मैं बहुत रफ था तुम्हारे साथ, लेकिन आज मैं चाहता हूँ हम एंजॉय करें, उन दस सालों की पूरी कसर निकाल दें। पर मैं चाहता हूँ कल तुम बिल्कुल नई नवेली दुल्हन की तरह लंगड़ाते हुए चलो, ताकि सबको पता चल जाए कि आज हमारी शादी हुई है और कल तुम तुम्हारे चेहरे का ग्लो देख के वो सारे समझ जाएं कि रात भर मैंने तुम्हें कितना प्यार दिया है। दोनों के दोनों एक दूसरे को किस करते हैं, रोमांटिक टाइम बिताते हैं और रात भर डेली नाइट एक्टिविटी में इंडल्ज रहते हैं।
सुबह लंजा उठता है, उसका लोअर बॉडी तो जैसे फील ही नहीं हो रही थी। वो कहता है विंग तुम कितने बीस्ट हो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। विंग कहता है और लंजा रुको, मैं तुम्हें क्लीन कर देता हूँ। वो दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ शावर में नहाने जाते हैं और एक ही शावर में एक साथ बैठे होते हैं बाथ टब के अंदर। और लंजा उसकी लैब पे बैठा होता है, विंग उसके बालों से खेल रहा होता है और कहता है लंजा मुझे सच में आइडिया नहीं था कि मैंने पिछले दस साल तुम्हें कितना मिस किया होगा। पता है मैं कितना तड़पता था, मैं हर बैटलफील्ड में तुम्हें बहुत मिस करता था लंजा। तुम मुझे रोज़ लेटर लिखते थे, तुम्हें पता है कितना मुश्किल होता है तुम्हारे उन लेटर को ना पढ़ना। जब मैंने सुना ना जिसने भी वो झूठ बोला कि तुम किसी और मर्द के साथ संबंध बनाओगे, ये सोच के ही मेरा मन करता था कि मैं उस आदमी का सिर कलम कर दूं। फिर मैंने सोचा कि अगर तुम्हारी खुशी इसमें है तो मुझे हाँ कर देनी चाहिए, पर लंजा मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ के जा सकता। और वो दोनों के दोनों वहाँ किस करते हैं और WeiWuxian फिर से लंजा के साथ Romance करना शुरू कर देता है। वो बाथटब में कम से कम दो राउंड Romance के करते हैं और उसके बाद लंजा की बहुत बुरी कंडीशन हो जाती है। WeiWuxian पूरे दिन लंजा को अपनी गोद में, जैसे कि आज से दस साल पहले जब वो उसके लिए मिस्ट्रेस बना था और वो पूरे दिन लंजा को अपनी गोद में लेके घूम रहा था, ऐसे ही वो उस दिन भी लंजा को अपनी गोद में लेके घूमता है। तब एशिंग और एशियांग जो हैं वो देखकर लंजा उनके फादर की गोद में है, दोनों के दोनों कहते हैं हमें भी गोद में लो, ये क्या मतलब हुआ, फादर को गोद में क्यों लिया है। तो उनका प्यारा भाई Lan Sizhui आता है और वो कहता है रुको रुको, तुम दोनों को मैं गोद में ले लूँगा, तुम फादर को तंग मत करो और Hanguang jun को भी नहीं। तो मोशवंशु हंसते हुए कहते हैं मैं फादर हूँ तो ये तो मदर हुई ना, बोलो बोलो मदर बोलो। तो वो हंसता है और कहते हैं नहीं नहीं वो एडा ही है। तो WeiWuxian कहता है अगर तुमने इन्हें मदर नहीं बोला तो मैं नाराज़ हो जाऊंगा और मैं चला जाऊंगा। तभी एशियांग और एचिंग बोलते हैं कि ब्रदर फटाफट से बोलो कि वो मदर है वरना फादर हमें छोड़ के चले जाएंगे। वो बहुत मज़ा करता है और Lan Sizhui का जो चेहरा होता है वो टमाटर की तरह लाल होने लगता है, उसे समझ नहीं आता वो क्या करे और वो शर्माते हुए बोलता है LanWangji को मदर। ये सुनते ही वहाँ पे सारे खड़े लोग हंसने लगते हैं। लंजा को भी शर्म आती है और वो अपना चेहरा जो है अपने हस्बैंड के नेक में घुसा लेता है और ख़ुद को हाइड कर लेता है।
जो हमारा प्यारा Wei Wuxian होता है वो कहता है, लंजा तुम आज भी कितने शर्माते हो, ओहो तुम तो मेरा दिल ही लूट लोगे, तुम तो मुझे मार ही डालोगे अपनी शर्माना से। पता है तुम कितने क्यूट लगते हो, पता है ऐसा लगता है जैसे मैं मरकर फिर से ज़िंदा हो गया हूँ। प्लीज़ लंजा, इतनी क्यूटनेस क्यों है तुम्हारी, तुम तो कुछ करवा के ही मानोगे। तुम चाहते हो कि मैं कॉन्ट्रासेप्टिव पिल हटवा कर अच्छे से एक बहुत बड़ी सी बच्चों की टीम बना दूं कि लेंसेक्ट में सिर्फ हमारे बच्चे घूमते दिखें जहाँ भी दिखें। लंजा जो है फिर से शर्माने लगता है, कहता है विंग शेमलेस। विंग जो है फिर से हंसता है। विंग वहाँ पर रहता था। उन लोगों ने जो है उसकी मॉम का कॉटेज वो खाली करवा लिया था और उसे रीबिल्ड के लिए रख दिया था ताकि जब जिंगशी छोटा पड़ जाएगा तो वो अपने बच्चों को लेकर वहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगे। वो लोग कभी कभी पहाड़ों पर भी आया करते थे। विंग नॉनवेज खाने का आदी था। क्लाउड रेसेस में नॉनवेज बना था, लेकिन वो छुप छुपा कर फिश वगैरह पकाकर खुद भी और बच्चों को भी खिला दिया करता था। तीन हज़ार रूल्स थे जो कि बहुत डिफ़िकल्ट थे विंग के लिए, लेकिन वो सब कुछ मान लिया करता था। लेकिन कभी कभी वो अपने बच्चों को रूल्स तोड़कर ज़िंदगी जीना भी सिखाया करता था। लंजा को भी विंग के साथ बच्चों का होना बहुत अच्छा लगता था। लंजा जानता था कितने टाइम से उसके बच्चों को उसके पापा की जो है क्रेविंग हुआ करती थी। अक्सर उसकी बेटी एशांग और एशिंग भी उससे पूछा करते थे कि फादर कब आएंगे, बाबा कब आएंगे, बाबा कैसे दिखते हैं। लेकिन इस वक्त Wei Wuxian जितना उन्हें क्यूटली घुमाया करता था, कभी उनको पद्दी पे बैठाता था, कभी उनके सामने घोड़ा बनकर घोड़ा गाड़ी चलाया करते थे। Wei Wuxian हर वो चीज़ करता था जो कि लेंसेक्ट में मना होती थी, लेकिन वो अपने बच्चों को पूरी खुशी देना चाहता था क्योंकि Wei Wuxian बच्चों से बहुत प्यार करा करता था और उससे उसके बच्चे कोई भी छीन नहीं सकता था। ये लाइफ उसने जो दस साल बच्चों के बिना ज़िंदगी बिताई, उसने अपने we sect में भी अपने बच्चों को खूब प्यार दिया और अपने बच्चों को हर वो चीज़ दी। लेकिन ये तीन बच्चे ऐसे थे जो उसके प्यार से हमेशा वंचित रहे। तो उसने सोचा जो दस साल भगवान ने उसे जीने के लिए दिए हैं वो अपने बच्चे के लिए हर चीज़ करेगा। वो अपने बच्चों को बहुत अच्छे से तलवार चलाना सिखाता है, उन्हें हर चीज़ का ज्ञान देता है, जियांग स्वॉर्डमैनशिप और लेंस स्वॉर्डमैनशिप दोनों की प्रैक्टिस करवाता है। वो अपने बच्चों को हर चीज़ देता है, Lan Sizhui को हर चीज़, नाइट हंट, हर चीज़ में हेल्प किया करता था और लंजा को कुकिंग में भी हेल्प किया करता था। ऑल्दो वो खाना बहुत बुरा बनाता था, लेकिन वो जब भी लंजा उसके लिए कुछ खाना बना रहा होता था वो पीछे से आके लंजा को पकड़ लिया करता था और उसकी नेक पे किस करता रहता था। लंजा कहता था विंग कोई देख लेगा, तो विंग हमेशा कहता था देखने दो ना, वो हमारे ही तो बच्चे हैं, अगर वो हमसे प्यार करना नहीं सीखेंगे तो वो अपने स्पाउस को कैसे प्यार कर पाएंगे। तो लंजा कहता था शेमलेस। तो विंग हंसते हुए कहता था लंजा क्या शर्माना, मैंने तुम्हें दो बच्चे दे दिए हैं, अब भी तुम शर्माते हो क्यों? वैसे तुम आज भी एक कुंवारी मेडन की तरह लगते हो, ऐसा लगता है कोई कुंवारी लड़की है। सच में मेरा तो दिल ही नहीं भरता तुम्हारे साथ, और तुम इतने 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 ज़्यादा ब्यूटीफुल हो ना लंजा, मेरा मन ही नहीं करता बेड पे तुम्हें छोड़ने का। वो कहता है, लंजा कहता है विंग प्लीज़ बच्चे देख लेंगे, बच्चे सुन लेंगे, लेकिन Wei Wuxian को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। वो धीरे धीरे लंजा के खाना बनाते हुए ही रोप्स खोलने लगता है और लंजा को अपनी गोद में बैठा लेता है। विंग अपने भी रोप्स को हल्का हल्का लूज़ कर देता है और दोनों ऐसे ही बैठे बैठे Romance करने लगते हैं। लंजा कहता है विंग कोई देख लेगा। विंग कहता है मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता लंजा, और मेन गेट बंद है। तभी वो दोनों दोनों Romance कर रहे होते हैं कि ये श्यांग रूम में आ जाती है और कहती है बाबा। दोनों बहुत ही ऑकवर्ड कंडीशन में होते हैं। तभी विभूषण कहता है और लैंशिंग चलो बाहर जाओ, तुम्हारे बाबा को ना मैं अभी कहीं मेडिसिन लगा रहा हूँ और बाबा के कपड़े उतरे हुए हैं, तो प्लीज़ तुम बाहर जाओ, मैं तुम्हारे जब एडाई को मेडिसिन लगा दूँगा तो मैं बुला लूँगा, और प्लीज़ बाहर से लॉक कर देना और कहना कि Lan Sizhui को कि किसी को अंदर ना आने दे। वो कहती है ओके बाबा मैं थोड़ी देर में आती हूँ। वो बाहर चल जाती है और लंचा की जो हार्ट बीट है वो रुकी के रुकी रह जाती है कि क्या होने वाला था। लंचा कहता है विंग नहीं। विंग कहता है चुप करो लंजा, मैंने उसे बाहर भेज दिया है, चलो Romance कंटिन्यू। वो लोग ऐसी ही पोजीशन में लगभग एक घंटे तक Romance करते हैं और उसके बाद विंग और लंजा खुद को क्लीन करने के बाद, कपड़े पहनने के बाद विंग बाहर चला जाता है और लंजा जो है वो कहता है कितने परवर्ट हो विंग तुम, आज हमें हमारी बेटी पकड़ ही लेती। तो विंग उसके गाल पे किस करता है और कहता है चिल करो, मैं हूँ ना, तुम कितना डरते हो, डरपोक कहीं के। और वो बच्चों के साथ बाहर खेलने चला जाता है। लंजा उसके लिए खाना बनाता है और थोड़ी देर बाद तीनों खाना खाने के लिए अंदर आ जाते हैं।
विंग जो है वो लंजा को देखकर हंसता रहता है और आंख मारता रहता है। लंजा को बहुत शर्म आती है। रात में ऐसे ही लैंचू अब बड़ा हो चुका था, दस साल का था, वो अलग कमरे में सोया करता था और लैंशिंग और लैंशियांग जो है उनके साथ शिजुई के साथ सोते थे। लेकिन कभी कभी वो जिद करते थे जब आ, हमारा लंजा और विंग एक साथ सो रहे होते थे। आज लैंशिंग जिद करती है कि उसे उसके दोनों मम्मी पापा के साथ सोना है। आज लंजा और विंग का बहुत मूड होता है, लेकिन <laughs> लैंशिंग उनके बीच आके सो जाती है और वो अपनी मम्मा से फीड कराने की भी जिद करने लगती है। तब लंजा मना करता है क्योंकि उसे शर्म आ रही होती है विंग के सामने। पर विंग कहता है, लंजा अगर बच्चा रिक्वेस्ट कर रहा है तो तुम क्या हो गया, तुम मुझसे क्यों शर्मा रहे हो, तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे मैंने डिमांड की हो। लंजा शर्माते हुए कहता है, विंग शेमलेस। विंग कहता है, ओहो लंजा तुम कितने क्यूट हो, तुम भी ना करवा दो, अगर एशिंग आज फीड की डिमांड कर रही है तो उसे फीड करा दो। लंजा जो है एशिंग को फीड कराता है और कहता है ये बिल्कुल तुम पे गई है, बहुत जिद्दी है, बिल्कुल अपने पापा की तरह, अपने बाबा की तरह। विंग कहता है इसे मैं प्राउडली लूँ या फिर गुस्से में लूँ, हाँ मेरी बीवी कितना गुस्सा करती है। एशियंग एशियांग जो होती है वो लंजा के ब्रेस्ट को फीड करते करते सो जाती है। लंजा उसे एक साइड में सुलाता है और विंग भी उसे पीछे से कस के हक कर लेता है। विंग जो है कहता है, लंजा कम से कम हम नीचे से तो अपने कपड़ों को लूज छोड़ सकते हैं ना, तुम बस आवाज़ मत करना, मैं Romance यूं ही कर लूँगा। लंजा कहता है विंग नहीं। लेकिन विंग तो कुछ सुनने वाला था ही नहीं। उसने नीचे से लंजा के रोप्स को लूज़ कर दिया था और ट्राउज़र को उतार दिया था और दोनों उसी सेम पोजीशन में लेटे हुए Romance करने लगते हैं। लंजा कहता है एशियांग उठ जाए, लैंशियांग उठ जाएगी। विंग नहीं। विंग कहता है नहीं उठेगी, बस तुम आवाज़ मत करना। और दोनों के दोनों वहीं Romance करने लगते हैं। उनका Romance हो जाने के बाद विंग लंजा को क्लीन करता है और लंजा को हक करके सो जाता है। दोनों के दोनों इसी तरह क्यूटली हमेशा अपना टाइम बिताया करते थे। विंग को बहुत मज़ा आता था लंजा को टीज़ करने में, स्पेशली जब बच्चे अराउंड हो तो वो लंजा से बहुत पंगे लिया करता था। लेकिन विंग धीरे धीरे सारे बच्चों को एक टीचर की तरह ट्रेनिंग भी देता था, उन्हें स्वॉर्डमैनशिप और युद्ध कला की हर नीति सिखाया करता था।
वो लैन सेक्ट के डिसिपल्स को एक से एक तैयार करता था हर मुसीबत से जूझने के लिए। उसकी स्ट्रैटेजी इतनी अच्छी थी कि उसने आसपास के नियर बाय लैन सेक्ट को भी अच्छे से डेवलप करने में मदद की और लैन सेक्ट को बहुत अच्छा भरा पूरा एक सेक्ट बना दिया। उसने जितने भी उसे स्क्रिप्चर्स, क्योंकि विंग की बुद्धि अच्छी थी तो उसने बहुत सारे तालिस्मान्स के यूज़ करने और बहुत कुछ सिखाया। लैन सेक्ट में तीन हज़ार रूल थे, जिनमें से कुछ रूल्स बहुत ही फालतू के थे जिन्हें उन्होंने फटाफट से विंग ने बदल दिया था। स्पेशली खाना खाने का, कि इतना सड़ा हुआ खाना उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं था, तो वो उसने कहा था कि जो जो खाना चाहेगा वो वो खा सकता है। किसी को मीठा पसंद है तो उसे अपनी इच्छाओं को मारने की ज़रूरत नहीं। आप रोज़ मत खाइए, लेकिन आप खाइए तो सही। अगर कोई फ़िश खाना चाहता है तो फ़िश खा सकता है। खाने की प्रतिबंध उसने हटा दी थी और घूमने की प्रतिबंध भी हटा दी थी, लेकिन बाकी सारी चीज़ों को लेकर, पढ़ाई को लेकर या हर चीज़ को लेकर उसने प्रतिबंध नहीं हटाया था, क्योंकि वो मानता था कि एक इंसान को अनुशासित होना यानी कि डिसिप्लिन होना एक इंसान के अंदर बहुत ज़रूरी है, और वो भी इस चीज़ को मानता था और उसने वो चीज़ मानी और लैन सेक्ट्स की चीज़ों की रिस्पेक्ट की। और वो लंजा को बहुत क्यूटली छेड़ा करता था, स्पेशली जब लंजा क्लासेस में होता था तो वो उसकी क्लासेस में आने के बहाने ढूंढा करता था, और कितनी बार तो वो लंजा को चिक पे किस करके निकल जाया करता था। लेकिन किसी भी लैंड डिसिपल्स की हिम्मत नहीं होती थी कि वो Hanguang jun की तरफ आंख उठाकर भी देख ले। वो सारे अपनी नज़रें झुकाए हुए तीन हज़ार रूल्स को पढ़ने लग जाते हैं। लंजा को भी शर्म आया करती थी। लंजा देखता था उसके तीनों बच्चे कितने खुश हैं उसके बाबा के आने के बाद, जैसे उनकी ज़िंदगी ही बदल गई हो। वो चुप रहने वाले, वो डरे सहमे बच्चे आज अलग से खिलखिलाकर हंसते थे। स्पेशली उसकी बेटी, उसकी बेटी को तो उसके बाबा बहुत पसंद थे। वो अपने बाबा से इतने क्वेश्चन किया करती थी, बिल्कुल वो तो विंग की डिट्टो कॉपी हुआ करती थी। विंग को बहुत मज़ा आता था उसके साथ खेलने में, और वो बहुत बार अपने दोनों बेटों को ले जाकर दो सबके साथ पेड़ पे चढ़ा करता था, उन्हें फिशिंग करना सिखाता था, स्विमिंग सिखाया करता था और उनके साथ लड़ाई करना भी सिखाया करता था। और विंग को छोड़कर उसके दोनों बेटे अच्छा खाना पका लेते थे। तो जब भी विंग कहता था कि आज खाना मैं बनाऊं, तो दोनों बच्चे कहते थे नहीं बाबा, आप आप एक काम करो, आप पेड़ पे चढ़ो, फ्रूट तोड़ के लाओ, खाना हम पकाएंगे। क्योंकि विंग बहुत मिर्ची ठूसा करता था खाने के अंदर। उनकी एक क्यूट सी फैमिली ऐसे ही चलती है और दस साल बीत जाते हैं। और लेन युआन जो होता है यानी कि Lan Sizhui, उसके बेटी को छोड़कर दोनों बेटे अल्फ़ा होते हैं और बेटी ओमेगा होती है। वो लैन शिजुई की शादी जिन सेक्ट के जिन रुलान के साथ कर देता है, यानी कि जिंगलिंग के साथ शादी कर देता है और जिंगलिंग एक ओमेगा होता है। फिर वो दोनों कुछ टाइम बाद आ, उनकी डेथ हो जाती है। जैसे उन्होंने गॉड को प्रॉमिस किया था दस साल दस साल वो एक हैप्पी मैरिड लाइफ की तरह रहते हैं और वो गॉड के पास चले जाते हैं। तब उसके जो बच्चे होते हैं एशियन और एशियांग सिर्फ तेरह साल के होते हैं, लेकिन लैन शिचन को पता होता है कि उन्हें कैसे संभालना है। दोनों बच्चे जो है बहुत रोया करते थे, लेकिन उसके एडाई और उनके बाबा ने बहुत सारी बुक्स उनके लिए छोड़ के गए होते हैं जिनमें उनकी बहुत सारी यादें होती हैं। उन्हें सेक्ट कैसे चलाना है, ज़िंदगी कैसे निकालनी है, उसकी सारी तमाम चीज़ें उनके लिए छोड़ के गए होते हैं, जिन बुक्स में जीवन का ज्ञान, जीवन के बारे में और हर चीज़ का एक लेसन लिखा होता है कि ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स आए तो इंसान को कैसे टूटना नहीं होता। वो सारी चीज़ें पढ़ के वो दोनों बच्चे हर चीज़ सीखते हैं और अपने एडाई और ए बाबा की ग्रेव पे हमेशा जाया करते थे। उन्हें अपने एडाई और ए बाबा के सेमेंट्री पे जाना बहुत अच्छा लगता था और वो सारे मिलके वहाँ टाइम स्पेंड किया करते थे। जिन रुलान पहले तो बहुत ही नटखट सा था, लेकिन धीरे धीरे वो भी लैन क्लैन में आके ढंग से रहने लग गया था और बहुत खुशी से रहता था। वहाँ पर शादी हुई भी देख कि एशियन के बच्चे हैं दोनों के दोनों, ये देखकर जो हमारी जियांग यानली थी वो भी बहुत खुश होती थी कि उसके बेटे जो ओमेगा था जिंगलिंग, उसकी शादी और किसी से नहीं बल्कि Hanguang jun और उसके बच्चों से हुई है। हालांकि उन लोगों को लगता था कि Hanguang jun ने जो है किसी और इंसान से शादी कर ली थी जिसका नाम मोशो अंशु था। कभी भी कोई Hanguang jun से मिलने नहीं आया था तो कभी किसी को कुछ पता नहीं चला कि विंग जिंदा है। पर वो जो दस साल थे वो उनकी ज़िंदगी के बेस्ट साल थे। जेवजुन भी Hanguang jun जाने के बाद सेक्लूजन में चले गए थे, लेकिन वो सेक्लूजन सिर्फ ज़्यादा दिन का नहीं होता था। वो एक महीने के लिए जाते थे और फिर दो महीने के लिए वापस आ जाते थे। उन्हें उन पर ज़िंदगी के इस सेक्ट को संभालने की बहुत सारी जिम्मेदारियां थी। I hope आपको ये स्पेशल एपिसोड अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को लाइक और Wangxian Xianwang फैंस के साथ शेयर कर देना। Bye bye.